नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम 25 नवंबर को लगने वाले सुरी ग्रहन के विशे में बात करने वाले हैं 25 नवंबर को सुरी ग्रहन कब लगने चाह रहा है? इसका सही समय क्या होगा? सूतक काल कब से शुरू होकर कब तक चलेगा? यह ग्रहन की क्या विशेस्ता होने वाली है? इन सभी के विशे में हम लोग विश्तार से बात करेंगे लेकिन उससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर दें दोस्तों सुरी ग्रहन बहुत ही ज़्यादा महतपूर्ण घटना मानी जाती है माना जाता है जब सुरी और प्रित्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है ऐसे में सुरी का कुछ हिस्सा या फिर संपूर्ण हिस्सा ढग जाता है और सुरी का प्रकास प्रित्वी तक नहीं पहुँच पाता है ऐसे में धर्ती से सुरी का कुछ भाग काला दिखाई देता है इसे ही हम लोग सुरी ग्रहन कहते हैं दोस्तों 25 नवंबर को पढ़ने वाला सुरी ग्रहन बेहत खास होने वाला है क्योंकि यह एक पूर्न सुरी ग्रहन होगा पूर्न सुरी ग्रहन की अवस्था में सुरी का संपूर्ण भाग ढग जाता है और धर्ती पर कुछ समय के लिए अंधेरा चा जाता है दोस्तों जोती सास्त्रों में सुरी ग्रहन को बेहत असुब बताया गया है माना जाता है कि सुरी ग्रहन के समय में किसी भी परकार के सुभकामों को नहीं करना चाहिए सुरी ग्रहन लगने से 12 घंटे पुर्वी सुतक काल सुरू हो जाता है सुतक काल सुरू होने के बाद किसी भी परकार के सुभकारियों की मनाई होती है ऐसे में अगर आपको सुरी ग्रहन का सही समय पता है तो आप उसमें से 12 घंटे घटा कर सुतक काल का समय निकाल सकते हैं सुतक काल सुरू होने के बाद ही देशवर के सभी मंदिरों के कपाट बंद कर दिये जाते हैं और मंदिरों के परतिमाओं को असपर्स करना मना होता है दोस्तों सुरी ग्रहन के समय बेभी काफी सारी सावधानिया रखनी होती है इस वजह से भी सुरी ग्रहन का टाइम बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट हो जाता है तो चलिए दोस्तों जानते हैं सुरी ग्रहन 25 नमबर को कब लगेगा दोस्तों 25 नमबर 2030 को पूर्ण सुरी ग्रहन लगने जा रहा है जी हाँ दोस्तों 25 नमबर को सुरी ग्रहन जो है 2030 में पढ़ने वाला है 2030 में पढ़ने वाला यह सुरीग्रहन सुभा 9 बजगर 46 मिनट से सुरू होगा और 2 पहट 2 बजगर 35 मिनट पर खत्म हो जाएगा यह एक पूरने सुरीग्रहन होगा ऐसे में यह बहुत ही जादा महत्पुन घटना हो जाएगी इसलिए इसका इंतिजार काफी लोग अभी से ही कर रहे हैं तो उमीद करता हूँ दोस्तों आपको वडियो पसंद आगा तो वडियो को लाइक चरू करतीजिएगा